सीटेट 2020 का परिच्छा 5 जुलाई को होना था मगर उससे 10 दिन पहले रद कर दिया यानि कि डेट आगे बढ़ा दिया गया वो तिथी को रद करके कहा गया कि आगे एक्जाम होगा मगर वह कब होगा छात्र काफी इंतजार कर रहे हैं कि आखिर एक्जाम कब होगा मगर कुरो भी एक्जामनेशन चल रहे थे नौकरियों का और भी प्रिप्रेशन करने वाले तमाम परतियों को काफी परेशानी हुई उसमें सीटेट 2020 का एक्जाम काफी महतपूर्ण था मगर उसे रद कर दिया गया यह कहते हुए कोरोना महामारी में जो परेशानिया थी एड्मिट क लाड़ ही नहीं पहुँचा है तो हम परिच्छा कैसे देंगे तो इन सभी के बीच सीबी एसी के द्वारा यह एक्जाम लिया जाना था मगर इसे ट्वीट करना पड़ा सिच्छा मंत्री को डॉक्टर रमेश पोखरियाल निसांग को कि बरतमान परस्थितियों को देखते अब देखना यह है कि परस्थितिया अनुकुल कैसे होगी और कब होगी क्योंकि छात्र लाखों छात्र इस परिच्छा का इंतजार करते हैं और सीटेट जो सेंटरल सिच्छक पातरता परिच्छा है अलेटी टेस्ट होता है प्रतेक बर्स लिया जाता है उसमें उसके अड अधिकारिक बेवसाइट और CBSE की बिवसाइट चेक कर रहे और CBSE की बेवसाइट पे वो कोमेंट करके पूछ रहे थे őं फो फी इस बीच इन सभी बातों को सुनते 처 First और देखते देखते महाल क्रोणा महामारी के कारण ज़्यदा बढ़ गया तो एक्जाम को तिथी आगे बढ़ाने का निड़ने लिया गया और अगला कब आता है CVSE ने कहा है कि सीटेट जुलाई 2020 को लेकर उसको लिस्ट अपडेट करेंगे और CVSE.NIC.IN परलगातार उपलब कराई जाएगी मगर अभी तक तिथी नहीं तै किया गया है इसके कारण छात्र इस तिथी को खोज रहे हैं और ये मांग भी कर रहे हैं कि आखिर कब होगा एक्जाम क्योंकि सीटेट 2020 कई छात्र इंतजार करते हैं लाखो छात्र इस परिच्छा का इसलिए सरकार को इन सभी चीजों पर अब ध्यान देने की आवा सकता है कि जो बेरुजगारी दर भी बढ़ते जा रहा है और बेरुजगारी बेतहासा धंग से बढ़ते जा रहा है तो कोरोना महामारी से बच निकलने का कोई उपाई निकालना होगा सिच्छार्थियों के लिए वो काफी कई जंगों से तयारी कर रहे थे और अभी वी इंतजार में हैं कि सरकार एक्जाम ले मगर आखिर कैसे ले कुरोना महामारी जिस परकार से बेता हासा धंग से बढ़ गया है इस कारण से परिसानी हो रहे हम इन तमाम खबरों में बने हु झाल, झाल, झाल